जय माता दी मित्रों, इस सप्ताह यानी देखा जाए तो 10 से 16 अप्रैल के बीच में दो बड़ी घटनाएं हो रही है जिससे आठ राशियों को लाभ मिलने वाला है। ये बात कर रहे हैं हम साप्ताहिक राशिफल की। सूर्य और गुरु की युति, साथ में शुक्र का मालव्य योग, जिससे कि आठ राशि के रुके हुए अटके हुए पारिवारिक, करियर से संबंधित या आर्थिक काम बनने वाले हैं। तो आज हम चर्चा कर रहे हैं साप्ताहिक राशिफल यानी 10 से लेकर 16 अप्रैल तक 12 राशियों की क्या स्थिति होगी, इसके बारे में इस कार्यक्रम में चर्चा करता हूं। मैं हूं पहले डॉक्टर पंडित प्रकाश जोशी, यानी कि मेरा नाम अब डॉक्टर प्रकाश जोशी हो गया है। कारण क्या है कि मैंने पीएचडी कर ली है, यानी कि एएमसीसी यूनिवर्सिटी से मैं पीएचडी हो चुका हूं। वैसे तो मैं पहले ही ज्योतिष महर्षि था और अब मैं पीएचडी होल्डर भी हूं, तो मैं डॉक्टर लगा सकता हूं। चलिए बात कर लेते हैं मेष राशि के बारे में। तो मेष राशि के बारे में बात करें तो ये जो सप्ताह है 10 तारीख से लेकर और 16 अप्रैल तक देखा जाए, मेष राशि वाले बुध और राहु, यानी बुध अभी ठीक नहीं हुए हैं, बुध और राहु की युति एक साथ हो रही है, यानी कि कोई भी नया काम यदि आप अगले सप्ताह करने जा रहे हैं, यानी इस सप्ताह 10 से 16 अप्रैल के बीच में, या कोई करियर से संबंधित करियर छोड़ना है, करियर को चेंज करना है, या कोई भी इस तरह का निर्णय लेना जाने वाले हैं, तो रुके रुके, ये समय ठीक नहीं है। जो भी सही निर्णय है वो गलत हो सकता है। तो ये सप्ताह 10 से 16 अप्रैल बहुत अच्छा नहीं है। वाणी में आपको कंट्रोल रखना है, किसी की बुराई नहीं करनी, किसी से वाद विवाद नहीं करना, नहीं तो मित्रों से परिवार के अंदर बहस होगी। साथ ही साथ देखा जाए तो दूसरी घटना के बारे में बात करें तो धन संबंधी कोई ना कोई इस सप्ताह शुभ समाचार आपको प्राप्त होगा, यानी रुका हुआ धन आपको इस सप्ताह मिल जाएगा। धन इलेक्ट्रॉनिक आइटम में भी आपका खर्च होगा, यानी इस सप्ताह कोई ना कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम मेष राशि वाले खरीदने वाले हैं। साथ ही साथ इस सप्ताह देखा जाए करियर की दृष्टि से अगर देखा जाए तो ये सप्ताह कार्यों में विघ्न बाधा रहेगी, इसलिए कोई भी निर्णय, कोई भी शुभ काम करना इस सप्ताह लाभकारी नहीं है, क्योंकि कार्यों में विघ्न बाधा रहेगी। रिलेशनशिप के लिए देखा जाए तो ये सप्ताह ठीक है, पर पार्टनर को शरीर में दर्द की समस्या, हाथ पैरों में दर्द की समस्या पूरे सप्ताह बनी रहेगी। साथ ही साथ पार्टनर के साथ में अचानक मंदिर या तीर्थ यात्रा या पूजा पाठ करने के भी आपके योग बनते हैं। तो कुल मिला के मेष राशि के लिए ये सप्ताह बहुत अच्छा नजर नहीं आ रहा है। अब बात करें वृषभ राशि की, तो ये जो सप्ताह है वृषभ राशि के अंदर मालव्य योग बन रहा है, यानी शुक्र द्वारा बहुत बढ़िया योग बन रहा है। तो देखा जाए तो कई प्रकार की खुशखबरियां वृषभ राशि को इस सप्ताह यानी 10 से 16 अप्रैल के बीच में मिल सकती है। पहला चीज, पहली खुशखबरी बता दूं तो कार्य क्षेत्र में रुका हुआ आपका काम, उलझा हुआ काम आपका बन सकता है। कार्य संबंधी कोई ना कोई शुभ समाचार आपको मिलेगा। साथ ही साथ विरोधी भी जो आपकी बुराइयां करते हैं वो भी अब आपकी प्रशंसा करेंगे। साथ ही साथ देखा जाए तो जिन लोगों से आपकी कार्यक्षेत्र में नहीं बनती थी उनसे भी बनने लगेगी। साथ ही साथ दूसरी चीज़ देखी जाए धन की स्थिति के बारे में बात करें तो धन की स्थिति बहुत ही अच्छी हो जाएगी अगले सप्ताह। कहीं ना कहीं देखा जाए तो अचानक धन प्राप्ति के वृषभ राशि के योग बनते हैं या धन संबंधी कोई रुका हुआ काम या बड़ी डील आपकी बन सकती है। अब स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो health of health point point of view से ये जो सप्ताह है 10 से और 16 अप्रैल का बहुत अच्छा नहीं है। नींद की समस्या, मूड स्विंग की समस्या आपको रह सकती है, पेट की कॉन्स्टिपेशन की समस्या आपको हल्की फुल्की रह सकती है। रिलेशनशिप की बात करें तो पार्टनर को कोई उपहार प्राप्त होगा या पार्टनर को आप गिफ्ट देने वाले हैं। रिलेशनशिप बहुत ही अच्छा रहेगा, बॉन्डिंग आप दोनों के बीच में बहुत अच्छी रहेगी। पार्टनर के साथ में शॉपिंग में जाने के योग या जमकर शॉपिंग करने के योग, रेस्टोरेंट में खाने के योग, सिनेमा देखने के योग बहुत अच्छे हैं। तो पार्टनर के स्थिति से देखा जाए, लव लाइफ की स्थिति से देखा जाए तो अगला सप्ताह वृषभ राशि का वेल एंड गुड रहने वाला है। मिथुन राशि की बात करें, इनके स्वामी होते हैं बुध। बुध अभी राहु के साथ में बैठे हैं, तो जो अगला सप्ताह है यानी 10 से 16 अप्रैल तक मिथुन राशि वाले ध्यान से सुने, आपको स्वास्थ्य पे ध्यान देने की आवश्यकता है। गैस की, एसिडिटी की या दर्द की समस्या अचानक गिरने से चोट लग सकती है। अगला सप्ताह आपको फिसलने वाली जगह पे, बाथरूम वाली जगह पे थोड़ा सावधान रहना याद रखिएगा। धन की स्थिति की बात करें तो धन संबंधी नदी समुद्र की आपकी यात्रा धन के काम के सिलसिले में हो सकती है। साथ ही साथ माता पिता से कोई गिफ्ट, कोई उपहार आपको अगले सप्ताह मिल सकता है, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ देखा जाए करियर की स्थिति देखी जाए तो करियर की स्थिति सामान्य रहेगी। 10 से लेकर 13 अप्रैल तक सब कुछ नॉर्मल रहेगा जैसा आप नौकरी में काम में रहते हैं। 14 तारीख से लेकर 16 अप्रैल के बीच में कार्यों में विघ्न रहेगा, किसी से बहस होगी, कोई बुरी न्यूज़ काम से संबंधित आपको प्राप्त होगी। रिलेशन के बारे में बात करें तो पार्टनर के या तो घर जाने के योग बनते हैं या घर से कोई व्यक्ति उनके आपके पार्टनर के साथ में रहने के लिए आएगा, यानी रिलेशन भी ठीक ठाक है। अब बात करते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि के लिए जो अगला सप्ताह है, जो ये सप्ताह आने वाला है यानी 10 से 16 अप्रैल में खर्चे वाला ज़्यादा रहने वाला है। यानी अगला सप्ताह माता पिता पे आपका धन खर्च होगा, साथ ही साथ पानी के, बाथरूम के, लकड़ी के घर के काम में आपका धन खर्च होने वाला है, तैयार रहें। धन की स्थिति की बात करें तो धन की स्थिति भी अगले सप्ताह यानी 10 से 16 अप्रैल के बीच में बहुत अच्छी होने वाली है। सूर्य गुरु की युति से बॉस से कोई अच्छी शुभ सूचना आपको प्राप्त होगी या बॉस कोई गुड न्यूज़ आपको देगा धन से संबंधित। साथ ही साथ धार्मिक कार्यों में भी, दान धर्म में भी आपका धन खर्च होगा। खर्चा बढ़ रहा है लेकिन कहीं ना कहीं वो कहीं ना कहीं सॉल्यूशन पे जा रहा है।
करियर की स्थिति की बात करें तो करियर में भाई बॉस आपकी तारीफ करने वाला, जमकर आपकी तारीफ करने वाला आपके काम की। साथ ही साथ करियर में कोई ना कोई शुभ समाचार आपको प्राप्त होगा। साथ ही साथ देखा जाए तो नया प्रोजेक्ट या बड़ा प्रोजेक्ट आपको मिल सकता है। तो कुल मिला के करियर के लिए ये जो सप्ताह है 10 से 16 अप्रैल का, ये बहुत ही अच्छा रहेगा। रिलेशनशिप के लिए अगर देखा जाए तो ये जो सप्ताह है सामान्य रहेगा, मतलब सो सो रहेगा, ठीक ठाक रहेगा। अब बात करते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि के लिए ये जो सप्ताह है सूर्य गुरु की युति से आपके कई काम शुभ होंगे, यानी कई रुके हुए काम इस सप्ताह बन सकते हैं। एक तो आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, रुका हुआ काम आपका बन जाएगा, या सरकारी अटका हुआ काम आपका बन सकता है, या कोई सरकारी लाभ आपको मिल सकता है। तो कुल मिला के ये जो सप्ताह है मल्टीपल लाभ वाला है। और साथ ही साथ देखा जाए तो संतान संबंधी भी रुके हुए काम या धन से रुका हुआ काम आपका बन सकता है। संतान को, यदि आपकी बड़ी संतान है तो उनको धन लाभ होगा। करियर संबंधी संतान को कोई अच्छी सूचना प्राप्त होगी। साथ ही साथ पैतृक जमीन के क्रय विक्रय या किसी वस्तु के क्रय विक्रय के भी योग बनते हैं, उससे भी आपको धन लाभ प्राप्त होगा। अब रिलेशनशिप के बारे में बात करें तो रिलेशनशिप के लिए ये सप्ताह अच्छा भी नहीं है, बुरा भी नहीं है, यानी कि जैसा चल रहा है वैसा ही है, सामान्य फलदायक रहेगा। लेकिन देखा जाए तो सूर्य गुरु की युति से आपको मल्टीपल फल, आपकी संतान को मल्टीपल फल अगले सप्ताह प्राप्त होंगे। अब बात करते हैं कन्या राशि की। तो कन्या राशि वाले ध्यान से सुने, ये जो सप्ताह है 10 से 16 अप्रैल तक आपके लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। धनहानि के योग बनते हैं, किसी वस्तु के चोरी या गुम होने के योग बनते हैं। धन संबंधी कोई लेन देन कर रहे हैं इस सप्ताह तो 100 बार सोच ले, किसी को धन उधार देना है तो 100 बार सोच ले, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है। हेल्थ में भी देखा जाए तो मूड स्विंग की परेशानी से आप भी परेशान रहेंगे और आपके परिवार वाले भी बड़े परेशान रहने वाले हैं। आपका मूड काफ़ी स्विंग होने वाला है अगले सप्ताह, यानी आप मूडी होने वाले हैं। साथ ही साथ करियर में देखा जाए तो जबरदस्त मालव्य योग बन रहा है, यानी शुक्रदेव का आशीर्वाद प्राप्त होगा। इसलिए देखा जाए तो ऑफिस के मित्रों के साथ में किसी पार्टी, किसी फंक्शन में जाने के योग बनते हैं। करियर में रुका हुआ या उलझा हुआ काम आपका अगर इस सप्ताह बनने के योग बनते हैं, यानी 10 से 16 में करियर की स्थिति बहुत अच्छी है, वहां पर कोई ना कोई शुभ सूचना आपको परेशान प्राप्त होगी, या मालव्य योग से जो आप परेशान चल रहे थे किसी व्यक्ति से, किसी बॉस से, तो वहां भी आपको समस्या का हल मिल जाएगा। साथ ही साथ रिलेशनशिप के बारे में अगर हम बात करें तो सूर्य गुरु की युति से आपके पार्टनर को पद प्रमोशन के योग बनते हैं, उनका भी सरकारी रुका हुआ काम बन सकता है, उनको भी अच्छा धन लाभ प्राप्त होगा। तो कुल मिला के कन्या राशि के लिए देखा जाए तो ये जो स्थिति है मिक्स मैच वाली है।
अब बात करें तुला राशि की, तो तुला राशि को इस सप्ताह स्वास्थ्य पे बहुत ध्यान रखना है। ऐसे ही अंट संट मत खाइएगा और रेडी पटरी पे मत खाइएगा, नहीं तो कॉन्स्टिपेशन, पेट की समस्या, गैस, एसिडिटी की परेशानी या दानों की फोड़े फुंसी की परेशानी से आप परेशान रहेंगे। धन की स्थिति की बात करें तो वो मिश्रित फलदायक रहेगी, यानी कि देखा जाए तो परिवार से कोई गिफ्ट या माता-पिता से कोई गिफ्ट आपको मिल सकता है, पहला ये योग बन रहा है। धन में देखा जाए तो धन की स्थिति अच्छी है, यानी कि धन आएगा पर आपका वाहन पे खर्च हो सकता है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम पे आपका धन खर्च हो सकता है। करियर की बात करें तो करियर में ये जो सप्ताह है आप काफ़ी ज़्यादा काम में बिजी रहने वाले हैं और साथ ही साथ किसी स्त्री से आपकी नज़दीकियां बढ़ सकती है, नए मित्र आपके बनेंगे। अचानक ही आप सोचेंगे कि आप तो रिजर्व टाइप के व्यक्ति, आपके मित्र कैसे बन रहे हैं, तो अचानक ऐसा योग बन रहा है क्योंकि शुक्र मालव्य योग में है। साथ ही साथ देखा जाए तो काम के सिलसिले में अचानक दूसरे शहर की भी यात्रा आपको करनी पड़ सकती है। रिलेशनशिप के लिए देखा जाए तो ये जो सप्ताह है अच्छा ही रहेगा, कोई नेगेटिव नहीं है। अब वृश्चिक राशि की अगर हम बात करें तो इस सप्ताह देखा जाए तो माता पिता के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा चिंतित रहेंगे। माता पिता या परिवार के किसी मेंबर के स्वास्थ्य को लेकर अस्पताल या डॉक्टर के पास भी उनको ले जाना पड़ सकता है, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ देखा जाए तो सूर्य और गुरु की जो युति बनी हुई है, इससे माता पिता को कोई धन लाभ या उनका सरकारी रुका हुआ काम अगले सप्ताह बन सकता है, पहला चीज ये होगा। दूसरा, आपका पद लाभ का योग बनता है या कोई बड़ी डील आपको अगले इस सप्ताह मिल सकती है, यानी कि 10 से 16 अप्रैल के बीच में। साथ ही साथ देखा जाए करियर में आपके काम की बॉस काफ़ी तारीफ करने वाला है, कोई सम्मान किसी अवार्ड में आपका नाम चयनित हो सकता है या बड़े काम में आपको लिया जा सकता है। आपके पद धन वृद्धि के जबरदस्त योग इस सप्ताह बन रहे हैं। साथ ही साथ रिलेशनशिप के बारे में बात करें तो पार्टनर के साथ में रिलेशनशिप बहुत अच्छा हो जाएगा। इनफैक्ट इस सप्ताह आप खूब पार्टनर के साथ घूमने वाले हैं, यानी कि मॉल घूमने वाले हैं, होटल में लंच करने वाले हैं और पार्टनर को भी घुमाने वाले हैं और जमकर शॉपिंग करने वाले हैं। तो कुल मिलाकर रिलेशन भी बहुत अच्छा रहेगा इस सप्ताह। अब बात करते हैं धनु राशि की, तो धनु राशि का इस सप्ताह संतान संबंधी कोई रुका हुआ काम, मांगलिक काम बन सकता है। परिवार के साथ में तीर्थ या मंदिर की यात्रा के इस सप्ताह योग बन रहे हैं। तो कुल मिला के संतान अगर धनु राशि वाले की है तो संतान संबंधी शादी का, करियर का, विद्या का या कोई भी संतान संबंधी रुका हुआ काम आपका इस सप्ताह बन सकता है, याद रखिएगा।
इस सप्ताह देखा जाए धन की स्थिति आपकी सामान्य फलदायक रहेगी, ना अच्छी ना बुरी। करियर की अगर बात करें तो करियर में बुध और राहु का कॉम्बिनेशन है, कार्यों में विघ्न रहेगा। काम संबंधी लोगों से और बॉस से वाद विवाद आपके बढ़ सकते हैं, यानी उच्च अधिकारियों से आपके किसी टॉपिक को लेकर वाद विवाद रह सकते हैं। कब से कब तक? 16 से 10 से 16 अप्रैल के बीच में, ये याद रखिएगा। साथ ही साथ रिलेशनशिप के लिए अगर देखा जाए तो वह पार्टनर के साथ में रिलेशनशिप वैसे अच्छा है, नॉर्मल है, लेकिन पार्टनर का वाहन पे खर्चा रहेगा, ऐसा योग नजर आ रहा है। और पार्टनर को पेट संबंधी परेशानी पूरे सप्ताह रहने वाली है। मकर राशि की बात करें तो इस सप्ताह देखा जाए तो आपका स्वभाव यानी आपका नेचर लोगों के लिए परेशानी खड़े करेगा, यानी आपका स्वभाव चिड़चिड़ापन हो जाएगा, छोटी-छोटी बातों में आपको गुस्सा आने लगेगा और आप घर की चीज़ों को तोड़ेंगे भी, तोड़ा फोड़ी वाला नेचर हो जाएगा, जो कि औरों के लिए भी परेशानी का सबब रहेगा। धन की स्थिति की बात करें तो ये जो सप्ताह है धन की स्थिति आपकी सामान्य रहेगी। धन को लेकर आपके छोटे मोटे कर्मचारी या लेबर से छोटी मोटी बहस हो सकती है, बाकी आपकी धन की स्थिति इस सप्ताह सामान्य रहेगी। इस सप्ताह करियर की स्थिति के बारे में बात करें तो स्थान परिवर्तन के योग या नया प्रोजेक्ट आपको दे दिया जाएगा, ऐसा योग, योग नजर आ रहा है। और किसी काम को लेकर करियर में आपको कोई खुशखबरी भी प्राप्त होगी, वो भी आपसे संबंधित, जो आपका थोड़ा बहुत मूड बना देगी। रिलेशनशिप के लिए बात करें तो ये जो सप्ताह सामान्य रहेगा, लेकिन पार्टनर को लेकर अस्पताल, डॉक्टर के चक्कर आपको लगाने पड़ सकते हैं। तो कुल मिला के मकर राशि के लिए अच्छा और बुरा दोनों प्रकार का मिश्रित फलदायक रहेगा। कुंभ राशि के लिए देखा जाए तो इस सप्ताह सूर्य और गुरु दोनों का जो कॉम्बिनेशन बन रहा है, कई धन लाभ या कई धन संबंधी शुभ समाचार आपको इस सप्ताह प्राप्त हो सकते हैं। यानी कि माता-पिता का से संबंधित धन संबंधी शुभ समाचार, माता-पिता को कोई धन का लाभ हो सकता है, नौकरी या काम से संबंधित शुभ समाचार या संतान की ओर से, से संबंधित कोई शुभ समाचार आपको प्राप्त होगा, यानी मल्टीपल सोर्सों से आपको शुभ समाचार प्राप्त होगा। करियर में देखा जाए तो ये जो सप्ताह है कोई पद धन में वृद्धि के योग नजर आ रहे हैं या फिर इससे संबंधित कोई खुशखबरी आपको जरूर प्राप्त होगी। कोई अवार्ड, कोई सामाजिक संस्था से सम्मान आपको इस सप्ताह मिल सकता है। रिलेशनशिप के लिए बात करें तो रिलेशनशिप में पार्टनरशिप, पार्टनर के साथ में मंदिर या तीर्थ में जाने के आपके योग बनते हैं। साथ ही साथ आपके पार्टनर को भी अच्छा धन लाभ इस सप्ताह होने के योग बनते हैं। तो कुल मिला के कुंभ राशि के लिए यह सप्ताह वंडरफुल रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा कुंभ राशि वालों। अब बात करते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लिए यह सप्ताह यानी 10 से 16 अप्रैल तक कैसा रहेगा? पहला चीज, इस सप्ताह मंदिर या तीर्थ जाने के आपके अचानक योग बन सकते हैं। माता पिता को रुका हुआ काम मिलेगा या सरकारी काम आपका इस सप्ताह बनेगा। माता पिता के साथ में कहीं की यात्रा के योग आपके के बन रहे हैं। साथ ही साथ देखा जाए तो इस सप्ताह बुध और राहु की युति से आपको धन हानि के योग है या वस्तु हानि या वस्तु चोरी होने के योग बनते हैं। तो भीड़ भाड़ वाली जगह पे अगर आप जाते हैं तो अपनी वस्तु का ध्यान रखें, नहीं तो चोरी हो सकती है। साथ ही साथ करियर में देखा जाए तो ये सप्ताह पद प्रमोशन संबंधित शुभ समाचार आपको प्राप्त हो सकते हैं। काम में नई प्रोजेक्ट आपको मिल सकता है, नई डील आपको मिल सकती है। जो काम इस सप्ताह आप करने वाले हैं उसमें आपको सफलता के चांसेस ज़्यादा है। रिलेशनशिप के लिए देखा जाए तो रिलेशनशिप में आपके वाद विवाद रहेंगे, बहस रहेगी, रिलेशनशिप बहुत अच्छा नहीं है इस सप्ताह। तो कुल मिला के इस सप्ताह हमने साप्ताहिक राशिफल में चर्चा करी 10 से 16 अप्रैल के 12 राशियों के राशिफल के बारे में। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी।